चलिए बच्चों, स्वागत है आपका Easy Learning की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम चैप्टर कवर करेंगे 9thclass की History का, Socialism_in_europe। ठीक है बच्चों, आ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। टॉपिक हम शुरू करते हैं 1.1 लिबरल रेडिकल्स एंड कंजर्वेटिव्स के साथ में। ठीक है कि लिबरल्स कौन थे, रेडिकल्स कौन थे और कंजर्वेटिव्स कौन थे। तो बेटा अगर हम देखें तो एक ऐसा ग्रुप था जो सोसाइटी को बदलना चाह रहा था। ठीक है, तो ये लोग लिबरल्स थे जो सोसाइटी को बदलना चाह रहे थे। ये इस नज़रिए से देख रहे थे कि कैसे सोसाइटी को बदला जाए। लिबरल्स की बात करते हैं बच्चों, लिबरल्स वो लोग होते हैं देश के जो कि हर एक रिलीजन को टॉलरेट करते हैं, मतलब ये सहिष्णु होते हैं। ये चाहते हैं कि देश में जितने भी रिलीजन के लोग हैं सभी धर्मों को सम्मान दिया जाए, सभी को रिस्पेक्ट दी जाए, सभी समान रहें। ठीक है, तो हमें इस समय पे ये चीज़ याद रखने की ज़रूरत है कि जो यूरोपियन स्टेट्स थे यूजुअली वहाँ पर अलग-अलग, मतलब एक रिलीजन को छोड़कर बाकी सारे रिलीजन्स को डिस्क्रिमिनेट किया जाता था। एक ही रिलीजन को वहाँ पर फेवर मिलता था, बाकी सबको डिस्क्रिमिनेट करते थे। जैसे अगर हम बात करें ब्रिटेन में करते हैं तो ब्रिटेन में जो चर्च है, चर्च ऑफ इंग्लैंड है, ऑस्ट्रिया है, स्पेन है, यहाँ पर कैथोलिक चर्च को ही सबसे ज़्यादा फेवर किया जाता था। जो लिबरल्स थे, लिबरल्स ने क्या करा, जो डायनेस्टिक रूलर्स थे, यानी जो वंश के बेसिस पर राजा बनते थे कि पिता से पुत्र जो राजा बन रहा है, इस सब का विरोध करा, है ना, उनकी अनकंट्रोल्ड पावर का विरोध करा कि इन राजाओं के पास पावर जो अनकंट्रोल्ड पावर है जिसके ऊपर किसी का कोई कंट्रोल नहीं है, ये नहीं होनी चाहिए। यानी राजा अगर है भी तो वो उसकी पावर कंट्रोल में हो, यानी एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन हो कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में ही रहे। ये लोग चाहते थे कि हर एक व्यक्ति को अधिकार मिले हैं, है ना, अगेंस्ट द गवर्नमेंट, यानी सरकार उन राइट्स को छीन ना सके। अगेंस्ट गवर्नमेंट का मतलब ऐसा नहीं सरकार का विरोध करने वाले अधिकार मिले, ऐसे अधिकार मिले जिन्हें सरकार छीन ना सके। इन लोगों ने आर्ग्यू, काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यू करा किस पर्पस पर, रिप्रेजेंटेटिव के लिए, इलेक्टेड पार्लियामेंट गवर्नमेंट के लिए, सब्जेक्ट टू लॉज के लिए कि इन्हें लॉज को प्रॉपर तरीके से इंटरप्रेट किया जाए वेल ट्रेंड जुडिशरी के द्वारा, है ना। इस तरीके से जो रूलर्स होंगे और ऑफिशियल्स होंगे वो इंडिपेंडेंट होंगे। मतलब ज़रा इस तरीके, इस बात को समझते हैं अच्छे से कि ये लोग चाहते थे कि हर एक व्यक्ति के अधिकार सेफगार्ड रहें, ठीक है, हम लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनें, ये रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट में जाके बैठें और वहाँ पर लॉ प्रॉपर तरीके से बनाए जाएं और इन लॉज को एक ऐसी इंडिपेंडेंट जुडिशरी, जुडिशरी मतलब जजेस वगैरह, कोर्ट हो जो कि इन लॉ को इंटरप्रेट करने का काम करे, जिसके ऊपर किसी का भी कंट्रोल ना हो। मतलब राजा अपने तरीके से जुडिशरी को ना चला पाए, जुडिशरी इंडिपेंडेंटली इन लॉज को एक्सप्लेन करे, इन लॉज को प्रोटेक्ट करे, ये सब कुछ लिबरल्स लोग चाहते थे। ठीक है, लेकिन ये लोग डेमोक्रेट्स नहीं थे। डेमोक्रेट्स का मतलब ऐसा नहीं है ये लोग ये डेमोक्रेसी नहीं चाहते थे, यानी आ, राजा तो चाह रहे हैं लेकिन ऐसा राजा जिसके पास कंट्रोल पावर हो, राजा की सत्ता हटाना नहीं चाह रहे, ये ये नहीं चाह रहे कि जनता का शासन आ जाए, ठीक है। इसीलिए ये लोग यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज में बिलीव नहीं करते थे। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब होता है बच्चों कि एडल्ट लोग, जैसे हमारे देश में 18 से ज़्यादा वाले एडल्ट माने जाते हैं, तो 18 से ऊपर के हर एक व्यक्ति को बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के कि वो आदमी है, औरत है, गरीब है, अमीर है, हर एक व्यक्ति को वोट देने का अधिकार हो, तो इसे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहा जाता है। यहाँ ये लोग चाहते थे, इन लोगों का मानना था कि ऐसे लोग जिनके पास प्रॉपर्टी है, है ना, सिर्फ उन्हीं लोगों को वोट देने का राइट होना चाहिए जिन्हें ये एक्टिव सिटीजन्स के नाम से जानते थे। जबकि ये लोगों का ये मानना था कि औरतों को वोट देने का राइट नहीं होना चाहिए। तो ऐसे लोग क्या कभी पूरी सोसाइटी को एक समानता की नज़रों से देख सकते हैं? ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये लोग वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन चाह रहे थे, ये चाह रहे थे और गरीबों के साथ डिस्क्रिमिनेशन चाह रहे थे, ये चाह रहे थे सिर्फ प्रॉपर्टी वाले लोग वोट दें। अगर हम इसके कॉन्ट्रास्ट में जाएं, जो रेडिकल्स की बात करते हैं, अब दूसरा कॉन्सेप्ट आता है बच्चों, रेडिकल्स कौन है, ठीक है। तो रेडिकल्स उन लोगों को कहते हैं जो कि एक ऐसा देश चाहते थे कि जहाँ पर जो सरकार हो वो कंट्री की पॉपुलेशन की मेजोरिटी के बेसिस पर बने। मतलब ज़रा ध्यान से समझना ये क्या टर्म है। देखो, लिबरल्स का मानना था कि राजा का शासन हो और राजा की पावर कंट्रोल हो। रेडिकल का मानना था कि भैया हमें राजा चाहिए ही नहीं, हमें चाहिए कि देश की मेजोरिटी की जो पॉपुलेशन है वो अपने हिसाब से चुने शासन को और वो शासक पूरे के पूरे देश पर कंट्रोल करे, ठीक है। यानी राजा हटाओ, राजा की जगह पर हम अपना रूलर लेकर आएंगे। इसीलिए इनमें से कईयों ने वुमेन सफरेगेट को भी, मूवमेंट्स को भी सपोर्ट करा। वुमेन सफरेगेट मतलब औरतों को भी सफरेज मिल जाए, औरतों को भी वोट देने का अधिकार मिल जाए। लिबरल से अलग हटकर देखा जाए तो इन्होंने जो ग्रेट लैंड ऑनर्स थे उनके प्रिविलेजेस का विरोध करा। रेडिक लिबरल्स ने कभी नहीं चाहा, लिबरल्स ने कभी नहीं चाहा बड़े बड़े ज़मींदारों से उनके प्रिविलेज यानी विशेष अधिकारों को छीना जाए, उनसे उनकी ज़मीनों को छीना जाए। लिबरल्स ऐसा नहीं चाहते थे। जबकि जो रेडिकल्स थे ये चाहते थे कि अमीर अमीर फैक्ट्री ऑनर्स हैं या जो बड़े बड़े लैंड ऑनर्स हैं उनसे उनके प्रिविलेज ले लिए जाएं, ठीक है। ये कभी प्राइवेट प्रॉपर्टी के अगेंस्ट नहीं थे, मतलब ऐसा नहीं है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी के अगेंस्ट है, ऐसा नहीं कि सारी प्राइवेट प्रॉपर्टी ख़त्म कर दो, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो सिर्फ कुछ लोगों के हाथ में ना रहे। यानी एक मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स के पास में हंड्रेड हेक्टेयर की ज़मीन है, ऐसा ना हो, उसके पास ज़मीन तो रहे लेकिन लिमिटेड अमाउंट में रहे, उससे ज़्यादा की ज़मीन उससे ले ली जाए, ठीक है। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, कंजर्वेटिव्स। अब बात करते हैं कंजर्वेटिव कौन थे, ठीक है। <clears throat> देखो हमने लिबरल्स पढ़ा, लिबरल भी चेंज चाहते थे लेकिन राजा को रखते हुए। रेडिकल, रेडिकल भी चेंज चाहते थे लेकिन राजा को हटाकर।
ठीक, अब आते हैं कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव वो लोग थे जो पुरानी विचारधारा के लोग, यानी ये वो लोग थे जिन्होंने रेडिकल्स और लिबरल्स दोनों का विरोध करा। फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में देखा जाए, ये जो कंजर्वेटिव्स थे, देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन वाले चैप्टर में आपने जाना कि 1815 में कंजर्वेटिव रिजाइम वापस आया, लेकिन कंजर्वेटिव रिजाइम को ये बात पता चल गया कि जो चेंजेस हैं, ठीक है, ये होने ज़रूरी हैं। चेंजेस तो होने चाहिए लेकिन ग्रेजुअली हल्के हल्के कर कर सोसाइटी में बदलाव आना चाहिए। एटीन सेंचुरी की शुरुआत में बात करें तो कंजर्वेटिव ने पूरी तरीके से इस चेंज के आइडिया का विरोध करा। वो बिल्कुल चेंज नहीं चाहते थे, उनका ये मानना ही नहीं था कि सोसाइटी को बदलने की ज़रूरत है। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में यानी फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद से इन्होंने ये माना कि जो चेंजेस, कुछ चेंजेस हैं वो इनएविटेबल हैं, यानी जिन्हें टाला नहीं जा सकता। लेकिन वो मानते थे कि हमें अपने पास्ट को रेस्पेक्ट देनी ज़रूरी है, पास्ट को मतलब अपने जो ट्रेडिशंस हैं उन्हें रेस्पेक्ट देनी ज़रूरी है, और ये जो चेंजेस आए ये एक स्लो प्रोसेस के तरीके से आए। ठीक है, इस तरीके के जो आइडियाज़ थे सोशल चेंज के बच्चों, ये जो <clears throat> सोशल और पॉलिटिकल टर्मोइल को क्रिएट कर रहे थे जो कि फ्रांस फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद आया। टर्मोइल का मतलब होता है बच्चों उथल पुथल, ठीक है, जो ये जो सोशल और पॉलिटिकल उथल पुथल हो रही थी उसकी वजह से इस तरीके के आइडियाज़ ओरिजिनेट हुए। इस तरीके के बहुत सारे अटेम्प्ट्स किए गए रेवोल्यूशन के और नेशनल ट्रांसफॉर्मेशन के नाइनटीन सेंचुरी में, है ना। इन्होंने क्या करा, both the limits and potential, इन्होंने इन पॉलिटिकल टेंडेंसीज की लिमिट्स को, इनके पोटेंशियल को डिफाइन करने का काम किया कि ये जो आइडियाज़ हैं इनकी सामर्थ्य कितनी है, कहाँ तक सक्सेसफुल होंगे, कहाँ तक हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, 1.2 industrial society and social change. ठीक है, अब ये ज़रा एक इंपॉर्टेंट और टॉपिक आता है। देखिए ये जो पॉलिटिकल ट्रेंड्स थे ये इस नए समय के सिंबल बन गए थे, साइन बन गए थे। ये एक ऐसा टाइम था जिस समय पे बहुत तेज़ी से सोशल और इकोनॉमिक चेंजेस होने शुरू हो गए थे। इस समय पर नए-नए शहर ओरिजिनेट हो रहे थे, जहाँ पर नए-नए इंडस्ट्रियल रीजन डेवलप हो गए थे, रेलवे बढ़ने लगी थी, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होने लगा था। ठीक है, बेसिकली अगर हमसे पूछा जाए तो 1780 से लेकर 1850 तक का जो टाइम है वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वाला टाइम फर्स्ट फेज माना जाता है। ठीक है, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होना शुरू हो गया था। इंडस्ट्रियलाइजेशन में आदमी, औरत और बच्चे, इन सभी की इंडस्ट्रीज़ में डिमांड बढ़ गई, जिस वजह से ये लोग इंडस्ट्रीज़ में काम करने लगे। जो वर्किंग आवर्स थे, है ना, अब बच्चों देखो ज़रा ध्यान से समझना, हमारे यहाँ पर क्या हो, इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं तो इंडस्ट्रीज़ में लेबर की डिमांड बढ़ेगी और लेबर की डिमांड बढ़ेगी और लोगों के पास काम ना हो तो हम क्या करेंगे, अपने लालच के लिए उनसे ज़्यादा से ज़्यादा काम कराएंगे। इसीलिए उन लोगों को बहुत लंबे टाइम तक काम करना पड़ता था, जिसके बदले में उन्हें पैसा भी बहुत कम मिलता था। जो अनएम्प्लॉयमेंट था यानी बेरोज़गारी थी वो बहुत कॉमन थी। क्यों? क्योंकि इसी टाइम पीरियड में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ा था, पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ी थी, है ना, ये वो फेज था जिस वजह से बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा थी।
पार्टिकुलरली अगर हम बात करें इस समय पर इंडस्ट्रियल गुड्स की डिमांड थोड़ी सी कम थी। क्यों कम थी? क्योंकि शुरुआती फेज में जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो लोग हाथ से बनी हुई चीज़ों को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया करते थे in comparison to industrial goods. Housing और सैनिटाइजेशन की बात करें, घरों की साफ़ सफाई की बात करते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी जो टाउन्स में बढ़ती जा रही थी। क्यों? क्योंकि गाँव से लोग माइग्रेट कर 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 शहर की तरफ आ रहे थे। उन लोगों के पास रहने की व्यवस्था तो थी नहीं, तो झुग्गी झोपड़ी बना रहे थे, स्लम्स बना रहे थे। वहाँ पर सफाई की व्यवस्था, म्यूनसिपैलिटी की फैसिलिटीज़ थी नहीं वहाँ पर, इसी वजह से वहाँ पे पॉल्यूशन, गंदगी वगैरह काफ़ी बढ़ती जा रही थी। लिबरल्स, रेडिकल्स, इन लोगों ने इन इश्यूज़ के सॉल्यूशन को सर्च करना शुरू कर दिया था कि किस तरीके से इन प्रॉब्लम्स को निपटा जा सके। अब बच्चों इस तरीके की चीज़ें ज़रा ध्यान दीजिएगा। ये जो पेंटिंग है, ठीक है, इस तरीके से आप लोगों ने जो term 1 देखा, term 1 में इस तरीके की पेंटिंग्स आपसे आइडेंटिफिकेशन ऑफ पिक्चर्स के रूप में पूछी गई थी कि बताइए ये पिक्चर किसकी है, ये किसने बनाई, इस तरीके के क्वेश्चन term 1 में बहुत आए थे। term 2 में भी इन पे ज़रा एक बार नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पे कुछ लोग हैं, देखो ज़रा यहाँ पे खाना खाते हुए और पीते हुए दिख रहे हैं, यहाँ पे कुछ लोग नीचे बैठ के बात करते हुए दिख रहे हैं। ये जो फिगर है लंदन के पुअर्स को दिखा रही है मिड नाइनटीन सेंचुरी में, जैसे कि उस समय के कंटेम्प्रेरी के द्वारा देखा गया। कंटेम्प्रेरी मतलब होता है उस टाइम पीरियड में रहने वाले लोग, ठीक है। उन लोगों ने जिस तरीके से देखा उसकी एक पिक्चर बनाई गई है। ये पिक्चर बनाने का काम हेनरी मैह्यू ने किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट पर आते हैं। ऑलमोस्ट जितनी भी इंडस्ट्रीज थी वो इंडिविजुअल प्रॉपर्टी हुआ करती थी, यानी उन पर किसी कुछ इंडिविजुअल्स का अधिकार था। लिबरल्स, रेडिकल्स, ये सभी लोग क्या करते थे, प्रॉपर्टी ऑनर्स हुआ करते थे या एम्प्लॉयर्स हुआ करते थे। एम्प्लॉयर्स मतलब दूसरों को नौकरी देने वाले लोग। इन लोगों ने अपना जो वेल्थ थी, अपनी जो संपत्ति थी, वो व्यापार के द्वारा या इंडस्ट्रियल वेंचर्स के द्वारा बनाई थी। इन लोगों को ऐसा लगता था कि इनकी इस तरीके के जो एफर्ट्स हैं इन्हें और इनकरेज किया जाना चाहिए, है ना, ताकि हाँ that its benefit would be achieved it the workforce in the economy was healthy and citizens were educated. ताकि इस तरीके से क्या होगा, जो इकोनॉमी होगी उसमें जो वर्कफोर्स, वर्कफोर्स मतलब होता है काम करने वाले लोग, ठीक है, जो वर्कफोर्स होंगे वो उस तरीके से हेल्दी और एजुकेटेड सिटीजन के रूप में बदल जाएँगे। Oppose to the privileges the old aristocracy had by, sorry बच्चों एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड बच्चों, एक छोटी सी प्रॉब्लम हुई है, चैप्टर मुझसे बंद हो गया बाई मिस्टेक। ओपन चैप्टर, चलिए यहाँ पर वापस आते हैं, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। देखिए, oppose to the privileges the old aristocracy had by birth. देखो ये जो प्रिविलेजेस थे इनका विरोध करते हुए, खासतौर पर ओल्ड एरिस्टोक्रेसी का, यानी जो पुरानी राजशाही थी जिन्हें ये जो प्रिविलेजेस थे बर्थ से मिले थे, ठीक है, इनको अपोज करते हुए इन लोगों का बहुत ज़्यादा मानना ये था कि इंडिविजुअल एफर्ट की वैल्यू की जानी चाहिए, लेबर और एंटरप्राइज को वैल्यू मिलनी चाहिए, ठीक है। मतलब इन लोगों का मेन मानना था कि जो अधिकार हों वो जन्म से ना मिले, जो एफर्ट किए गए हैं उनके द्वारा ही ये प्रिविलेजेस मिलने चाहिए। कि लोग जो इंडस्ट्रियलिस्ट लोग हैं, जो अमीर हो गए हैं, इफ़ फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल, अगर हर एक व्यक्ति की फ्रीडम को बनाया जाए, ठीक है, अगर जो पुअर है वो काम कर सकते हो, ठीक है, कैपिटल के द्वारा, आ, किसी भी बिना किसी रेसिस्टेंट के, यानी बिना किसी रोक टोक के लेबर लोग वेल्दी मतलब इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों के लिए काम कर सकते हो, तो इस तरीके से हम सोसाइटीज़ को डेवलप कर सकते हैं। बहुत सारे वर्किंग मैन और वुमेन जो कि चेंजेस चाहते थे वर्ल्ड में, है ना, वो लोग इन लिबरल्स और रेडिकल्स ग्रुप के अराउंड ही रहने लगे, इन पार्टीज़ में आने लगे, लिबरल्स की पार्टीज़ में या रेडिकल्स की पार्टीज़ में आने लगे। ये सब कुछ अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में चल रहा था, यानी 1800 की शुरुआत में ये सब चल रहा था। कुछ नेशनलिस्ट थे, नेशनलिस्ट कौन होते हैं? जो बच्चों देश बनाना चाहते हैं। कुछ नेशनलिस्ट थे, लिबरल्स थे या रेडिकल्स थे, जो कि चाहते थे कि जो रेवोल्यूशन हैं, ठीक है, आ, वो क्या करें, end to the kind of government, इस तरीके की जो सरकारें हैं जो कि यूरोप में 1815 में एस्टेब्लिश हुई थी कंजर्वेटिव टाइप की, इन्हें ख़त्म करें। फ्रांस में, इटली में, जर्मनी में, रशिया में ये और भी ज़्यादा रेवोल्यूशनरीज बन गए थे, और भी ज़्यादा क्रांति शुरू हो गई थी, और इन लोगों ने मोनार्कीज़ को उखाड़ फेंकने के लिए काम करना शुरू कर दिया कि राजाओं को पूरी तरीके से हटाया जाए। जो नेशनलिस्ट थे उन लोगों ने रेवोल्यूशन के बारे में बात करना शुरू कर दिया कि किस तरीके से ये लोग अपने देश को नेशन बना सकते हैं, ठीक है, जहाँ पर सभी लोगों को इक्वल राइट्स मिलेंगे। 1815 में ग्यूसेपी माजिनी जो कि एक इटालियन नेशनलिस्ट थे, इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने देश को इटली को जोड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा कार्य करे। नेशनलिस्ट अलग-अलग जगह के, जैसे हम इंडिया की भी बात करते हैं, यहाँ पर भी इन लोगों ने क्या करा, ग्यूसेपी माजिनी की राइटिंग्स को पढ़ा, ठीक है। ग्यूसेपी माजिनी अगर हम बात करें इटली के यूनिफिकेशन के लिए एक बहुत बड़ा नाम था, सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी दो, यंग इटली यंग यूरोप के नाम से, और लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पाए, वो बात अलग है, लेकिन उन्होंने एफर्ट्स बहुत करे थे। चलिए बच्चों आज के पार्ट में इतना ही, इसके बाद अगले टॉपिक पढ़ेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में। प्लीज़ बच्चों वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट पार्ट में।